नमस्कार, एक बार फिर से हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे देश के सबसे बड़े सूबे यानी उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। इस सरकार में मुख्यमंत्री योगीआदित्यनाथ सहित दो उप मुख्यमंत्री हैं, जिनमें एक दिनेश शर्मा तो दूसरे केशवप्रशादमौर्या हैं। उत्तर प्रदेश में जब से यानी 2017 से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, तब से बीजेपी के दो गुट आपस में वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। इसमें एक गुट केशवप्रशादमौर्य का है तो दूसरा गुट योगीआदित्यनाथ का है। ऐसा नहीं है कि वर्चस्व की लड़ाई कोई नई है, इसकी शुरुआत काफ़ी पहले हो चुकी थी। U.P विधानसभा चुनाव के दौरान योगी बीजेपी के स्टार प्रचारक थे और केशवप्रशादमौर्य बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष थे। चुनाव प्रचार के दौरान दोनों में खूब जोर आजमाइश हुई। इसी समय से योगी और केशव आमने सामने आ गए। रही बात दिनेश शर्मा की, तो उनको उम्मीद से ज़्यादा मिला है और इसके लिए वो शांत रहते हैं। केशवप्रशादमौर्य के नेतृत्व में बीजेपी 15 सालों के बाद अपना वनवास खत्म किया था, यानी राम वनवास से भी एक साल का ज़्यादा वक्त लगा था। संगठन के काम में निपुण व कुशल होने के कारण उस समय के पार्टी अध्यक्ष अमित शाह केशवप्रशादमौर्य को अपने वीटो पावर का प्रयोग करके प्रदेश अध्यक्ष बनाया था। लेकिन केशव के अथक प्रयास से सरकार बनने के बाद कुर्सी मिली योगीआदित्यनाथ को। U.P में केशवप्रशादमौर्य के नेतृत्व में एनडीए को 325 सीटों पर विजय हासिल हुई थी। केशवप्रशादमौर्य की कुशल रणनीति के कारण ही सपा और बसपा हाशिए पर चले गए और पिछड़ों तथा दलितों को बीजेपी के साथ जोड़ने में सफलता मिली थी। बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व ने वेंकैया नायडू और भूपेंद्र यादव को U.P के लिए पर्यवेक्षक नियुक्त किया था। U.P पहुंचने के बाद भूपेंद्र यादव ने केशव को मुख्यमंत्री बनाने के लिए खुलकर सपोर्ट किया, लेकिन संघ के दबाव में योगीआदित्यनाथ को मुख्यमंत्री चुना गया। एक बार खबर यह भी आई कि मनोज सिन्हा को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। मनोज सिन्हा आज जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। केशव को डिप्टी सीएम पर मनाने में वेंकैया नायडू की बड़ी भूमिका रही है। अब बात करते हैं योगीआदित्यनाथ और केशवप्रशादमौर्य के बीच विवादों की असल वजह की। अब इसको क्रमवार देखते हैं। विवाद की पहली वजह केशवप्रशादमौर्य का नेम प्लेट एनेक्सी जो मुख्यमंत्री का कार्यालय है वहां से हटा दिया गया था, जिससे वो काफ़ी नाराज हुए थे। केशव प्रसाद के विभागों खासकर पीडब्ल्यूडी के कामकाज की समीक्षा योगी खुद करने लगे थे, जिससे केशव नाराज हो गए थे।
योगी जब पीडब्ल्यूडी के कामकाज की समीक्षा शुरू की तो केशव ने सीएम योगी के अधीन लखनऊ डेवलपमेंट अथॉरिटी में भ्रष्टाचार को लेकर मुखर हो गए और पत्र लिखकर जांच की मांग कर दी। योगीआदित्यनाथ पर दर्जनों मुकदमे वापस हो गए, जबकि केशव के मुकदमे वापस लेने के लिए फाइल इधर उधर अटकने लगी तो पीएमओ को हस्तक्षेप करना पड़ा, तब केशव के मुकदमे वापस हो पाए थे। पीडब्ल्यूडी के बजट की फाइल मुख्यमंत्री कार्यालय से कई बार वापस हो गई थी। केशव अपने पसंद के अधिकारी अपने विभागों में ही नहीं रख पाते थे। योगी के पास 36 मंत्रालय और केशव के पास केवल चार मंत्रालय है, जो इस प्रकार है: लोक निर्माण अथवा पीडब्ल्यूडी, खाद्य प्रसंस्करण, मनोरंजन कर और सार्वजनिक उद्यम। अब बात आगे बढ़ने लगी तो केंद्रीय नेतृत्व ने यह रास्ता निकाला कि योगी का केशव के मंत्रालय में हस्तक्षेप नहीं होगा। एक दूसरे उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा जी हैं तो उनको लेकर कभी कोई विवाद सामने नहीं आता है। चुनाव होने में अब बहुत कम समय बचा है। देखना होगा कि भाजपा आगे का रास्ता कैसे तय करती है और सपा बसपा का क्या रुख रहता है और ख़ास करके केशव प्रसाद मौर्य का क्या रुख रहता है, यह देखना अहम होगा। हालिया खींचतान का कारण यह है कि उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल में बदलाव होने वाला है, जिसमें प्रधानमंत्री के करीबी और गुजरात काडर के आईएएस रहे ए के शर्मा के एमएलसी बनाए जाने के बाद उनको लगातार मंत्रिमंडल में अहम पद मिलने की चर्चा जारी है। पीएम पूर्वांचल के कोविड प्रबंधन में बनारस मॉडल की तारीफ करके ए के शर्मा का कद बढ़ा दिया है। कयास लगाया जा रहा है कि ए के शर्मा को डिप्टी सीएम और केशव प्रसाद मौर्य को एक बार फिर से प्रदेश अध्यक्ष बनाया जा सकता है। दोस्तों, कैसा लगा यह वीडियो? जानकारी के लिए अपनों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।